इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU ने दिसंबर 2023 एग्जाम को लेकर के एक नया Update किया है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए। 25 जुलाई 2023 के डेट में IGNOU ने दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए एग्जाम का पहला टेंटेटिव Date Sheet जारी किया था और जो फिर दूसरा टेंटेटिव Date Sheet है वो आपका 5 सितंबर को आया था और फिर तीसरा Date Sheet जो है दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए 19 सितंबर को आया था और अब 9 अक्टूबर 2023 के डेट में IGNOU ने दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए एग्जाम का एक नया टेंटेटिव Date Sheet जारी किया है, यानी कि चौथा टेंटेटिव Date Sheet जारी किया है। बात करते हैं कि इसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको इस वाले पोस्ट पर आना होगा। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको ये लिंक मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा, ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सभी प्रोग्रामों का Date Sheet मिल जाएगा। जो ऑनलाइन प्रोग्राम है उसका Date Sheet यहाँ पर दिया गया, इस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा और जो आपका ओडीएल प्रोग्राम है उसका Date Sheet यहाँ पर दिया गया है, इसको आप देख सकते हैं। इसे 9 अक्टूबर 2023 के डेट में Update किया गया है, यहाँ भी आप देख सकते हैं 9 अक्टूबर। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये Date Sheet ओपन हो जाएगा 9 अक्टूबर वाला। वहीं बात करें कि इसमें क्या कुछ बदलाव किए गए हैं, तो पहले बात कर लेते हैं एग्जाम के डेट के बारे में। तो आपका जो एग्जाम है, जैसा कि पहले भी आपको बताया गया है, 1 दिसंबर 2023 से स्टार्ट होगा, तो 1 दिसंबर 2023 से ही स्टार्ट होगा, इसमें कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है। और जो आपका आखिरी एग्जाम है वो 5 जनवरी 2024 को होगा, जैसा पहले बताया गया था वैसा ही है। बात करें कि इसमें क्या कुछ बदलाव किया गया है, तो इसमें ज्यादा कुछ नहीं किया गया है। जो एग्जाम का डेट है वो आगे पीछे किया गया है ज्यादातर सब्जेक्ट का। इसके अलावा क्या किया गया है कि जो मिसिंग सब्जेक्ट था उसको ऐड किया गया है। जैसे कि आप इसको देख सकते हैं, ये जो सब्जेक्ट है अगर आप इसको पुराने वाले Date Sheet में देखेंगे यानी कि तीसरा Date Sheet में देखेंगे तो ये आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। लेकिन ये जो चौथा Date Sheet आया है 9 अक्टूबर के डेट में, इसमें आप इसको सर्च करेंगे तो ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ऐसे कई सब्जेक्ट कोड है जो पहले Update नहीं हो रखे थे, उसे इस Date Sheet में Update किया गया है। इसके अलावा जो आपका एग्जाम का सेशन है, जो टाइमिंग वगैरह है, उसमें कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है। मॉर्निंग सेशन का एग्जाम 10 बजे से 1 बजे तक होगा और इवनिंग सेशन का एग्जाम 2 बजे से लेकर के 5 बजे तक होगा। तो अब आपको करना क्या है, ये जो चौथा Date Sheet आया है इसमें से आपको एग्जाम का शेड्यूल पता करना होगा। कैसे कर सकते हैं, तो मोबाइल में भी आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाता है और डेस्कटॉप पर भी मिल जाता है। कंट्रोल के साथ एफ की को प्रेस करेंगे, सर्च बार आ जाएगा। आपको जिस भी सब्जेक्ट का एग्जाम का डेट पता करना है वो आप यहाँ पर इस तरीके से लिख करके सर्च करेंगे तो जहां पर भी होगा आपको इस तरीके से हाईलाइट करके बता दिया जाता है। अगर कोई और सब्जेक्ट है, जैसे कि मैं डाल देता हूँ F S T zero one, इस तरीके से आप इसको सर्च करेंगे तो इसका एग्जाम जिस भी तारीख को रहता है यहाँ पर आपको इस तरीके से हाईलाइट करके बता दिया जाता है। तो इस तरीके से आप एग्जाम का शेड्यूल इसमें से नोट कर सकते हैं।
और वहीं बात करें फाइनल Date Sheet के बारे में, तो ये आपका फाइनल Date Sheet नहीं है, टेंटेटिव है, यानी कि इसमें और बदलाव किए जा सकते हैं। जो आपका फाइनल Date Sheet है, जब आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला रहता है तो उसे एक या फिर दो हफ्ता पहले जारी किया जाता है और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा समय है। सही टाइम पर जो फाइनल Date Sheet है वो भी जारी कर दिया जाएगा। फिलहाल ये जो Date Sheet आया है इसी के अकॉर्डिंग आपको एग्जाम की तैयारी करनी होगी। और यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट कोड बताया गया है इसका एग्जाम एमसीक्यू बेस्ड होगा, जिसका आंसर आपको ओएमआर सीट पर देना होगा। इसके अलावा आप में से कुछ स्टूडेंट का ये भी कहना रहता है कि जो हमारा प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट है उसका यहाँ पर Date Sheet में कुछ भी जिक्र नहीं किया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो आपका प्रैक्टिकल रहता है तो उसका जो पूरा कंट्रोल है वो रीजनल सेंटर के पास रहता है। रीजनल सेंटर ही डिसाइड करेंगे कि आपका प्रैक्टिकल कब होगा और कहाँ पर होगा और किस मोड में होगा, ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। तो इसके लिए जो रीजनल सेंटर का वेबसाइट है उसे आप रेगुलर चेक करते रहिए। ये जो Date Sheet है इसमें प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट मेंशन नहीं किया गया है। आपका प्रैक्टिकल जब भी होगा, आपका जो भी रीजनल सेंटर है रीजनल सेंटर के वेबसाइट पर आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। बाकी ये जो Date Sheet है इसे मैं Telegram Channel पर भी डाल दूंगा, तो यहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।